मेरे प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार आप सभी को। आइए आज हम लोग कुछ चयनित प्रश्नों को संग्रहित कर उसका चर्चा करते हैं। यह एक जनरल साइंस क्विज सीरीज है जिसमें विभिन्न परीक्षाओं में आया हुआ प्रश्नों को और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जोड़ करके एक क्विज सीरीज बनाया गया है, जिसमें हम 30 प्रश्न आज लिए हुए हैं और इन प्रश्नों को हम चर्चा करेंगे। आप अपने नोटबुक पर 30 कॉलम बना करके उसमें जो आंसर हो आप साथ-साथ में लिखते जाएंगे अपना आंसर, और सही आंसर के बाद वो सही हो रहा है या गलत हो रहा है उसको कट ऑफ करके लास्ट में आप देख लीजिएगा कि मेरा कितना सही हुआ कितना गलत हुआ, और जितना भी मार्क्स आता है आप अपना कमेंट्स में डालिए ताकि हमें भी पता चले कि आपका परफॉर्मेंस क्या है, सुधार क्या हो रहा है, या फिर कोई भी दिक्कत हो तो वो भी आप ज़रूर कमेंट करें। यह सीरीज़ हम लोग वीकली चलाएंगे, प्रयास करेंगे कि सप्ताह में एक ऐसा मिले आपको, और हो सके तो अधिक से अधिक भी आपके भी सुझाव के आधार पर हम लोग चेंज करते रहते हैं, तो उसको भी देखा जाएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं जनरल साइंस क्विज 1। आइए आप तैयार हो जाइए। हम हर प्रश्न के बाद दस मिनट दस सेकेंड आपको समय देंगे। 10 सेकेंड में आप अपना जो भी चॉइस आपको सही लगे अपने विचार से लिख लीजिएगा, बाद में हम अपना जवाब दे देंगे, जो सही जवाब है वो दे देंगे यहाँ से। ठीक है, तो शुरू करते हैं जनरल साइंस क्विज 1 का प्रश्न संख्या 1। प्रश्न संख्या 1 लिखा हुआ आपका स्क्रीन पर आ रहा है। किस प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण सर्वाधिक होता है? चॉइस ए है लाल, बी है नीला, सी है हरा, डी है बैंगनी। आप अपना आंसर नोट कर लीजिए। चलिए अब सही आंसर इसमें है नीला। इसका सही आंसर है सही आंसर नीला है। ठीक है, अब इस सही आंसर को हम लोग आगे थोड़ा और इसको समझ लें। ये नीला और लाल, लाल में भी कभी-कभी आपको आंसर मिल जाता होगा, लेकिन अगर दोनों चॉइस हो लाल और नीला, तो नीला जो है वो लाल से भी अधिक सही होता है, क्योंकि नीला में लाल से ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण होता है। और अगर नीला नहीं रहे तो लाल इसका आंसर होगा। इसमें एक दूसरा तीसरा से देखिएगा हरा, तो हरा जो है वो सबसे कम होता है, ये सबसे कम है, हरा जो है ये सबसे कम है, और बैंगनी बीच में आता है। तो हरा को याद रखिएगा, हरा सबसे कम है, नीला सर्वाधिक है, हरा नीला नहीं रहने पर लाल सर्वाधिक होगा। ओके, चलिए हम दूसरा प्रश्न पर आते हैं। दूसरा प्रश्न है, कौन सा खनिज जंतु को आवश्यक होता है परंतु पादप को नहीं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कौन सा खनिज जंतु को आवश्यक होता है परंतु पादप को नहीं, अर्थात पेड़ पौधों की जरूरत नहीं होता है। तो चॉइस ए है सोडियम, बी है आई मतलब आयोडीन, सी है दोनों, और डी है नन, नन मतलब कोई नहीं। चलिए आप अपना आंसर लिखिए। तो इसका आंसर होगा दोनों, सोडियम और आयोडीन दोनों। ठीक है, आप ये दोनों में से आप ये जानते होंगे कि मनुष्यों या हम लोगों के सभी प्राणियों के लिए सोडियम और आयोडीन हम लोग को ज़रूरी होता है। सोडियम और आयोडीन हमारे लिए, लिए बहुत आवश्यक है, लेकिन ये पेड़ पौधों के लिए आवश्यक नहीं होता है। ठीक है मित्रों, इसके लिए आप ये पेड़ पौधों के लिए आवश्यक नहीं होता है। तो चलिए इसके विषय में आप जानते ही भी होंगे। हम आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन पर आते हैं। तीसरा प्रश्न है, कौन सा प्रकाश तरंग, कौन सा प्रकाश तरंग दैर्ध्य रेंज प्रकाश संश्लेषण के लिए ज़्यादा प्रभावी है? अब इसमें आपके पास चॉइस यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, चलिए कोई बात नहीं, हम यहाँ पर आपको चॉइस बता रहे हैं। इसमें चॉइस में आप चॉइस में आपको हम देख रहे हैं 200 से 500 नैनोमीटर, 300 से 600 नैनोमीटर और है 400 से 700 नैनोमीटर। सी चॉइस है 400 से 700 नैनोमीटर और डी है नन में। तो आप इसमें यहाँ पर चॉइस नहीं है, इसलिए हम आपको बता देना चाह रहे हैं कि इसका आंसर जो होता है, जो प्रकाश जो होता है ना सूर्य प्रकाश, उसका जो प्रकाश तरंग दैर्ध्य है वो सी आंसर होगा 400 से 700 नैनोमीटर।
ठीक है, 700 नैनोमीटर। ओके, तो ये 700, इसको 400 से 700 नैनोमीटर है, इसको हम लोग एंगस्ट्रम में कहेंगे तो 4000 से 7000 एंगस्ट्रम हो जाएगा, है ना। तो ये इसका आंसर होगा। ठीक है, तो आप याद रखिएगा कि जो सूर्य का प्रकाश का तरंग दैर्ध्य है उसी में ये काम करता है, उससे अधिक में भी नहीं काम करता है और उससे नीचे में भी प्रकाश, प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है। प्रकाश संश्लेषण केवल सूर्य के प्रकाश या जो दृश्य प्रकाश होते हैं, जो दृश्य प्रकाश है 4000 एंगस्ट्रम से 7000 एंगस्ट्रम, इसको नैनोमीटर में कहेंगे तो 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर का रेंज में ही प्रकाश संश्लेषण होता है। ओके, ठीक है, तो चलिए हम लोग आते हैं चौथे प्रश्न पर। चौथा प्रश्न है, रसायन संश्लेषी जीवाणु जिसको कहते हैं केमोसिंथेटिक बैक्टीरिया किससे ऊर्जा प्राप्त करता है? रसायन संश्लेषी जीवाणु या केमोसिंथेटिक बैक्टीरिया किससे ऊर्जा प्राप्त करता है? तो इसमें चॉइस है सूर्य से, ए, बी में चॉइस है अवरक्त तरंग से, सी में है अकार्बनिक पदार्थ से और डी में है कार्बनिक पदार्थ से। अब यहाँ पर आप अपना आंसर लिख लीजिए, जो भी हो, हम सही आंसर बता रहे हैं। इसका सही आंसर है अकार्बनिक पदार्थ से। इसका सही आंसर है अकार्बनिक पदार्थ। इसमें ध्यान देने की बात है कि कुछ जीवाणु ऐसे होते हैं जो केमिकली सिंथेसाइज करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं, अपना एनर्जी प्राप्त करते हैं, उसे केमोसिंथेटिक बैक्टीरिया कहते हैं। कुछ रासायनिक पदार्थों को ही उसमें अपने एंजाइम के माध्यम से उसका संश्लेषण करते हैं और उसी से उसको ऊर्जा प्राप्त होता है। तो उसमें से कार्बनिक पदार्थ वाले जो बैक्टीरिया होते हैं ना, वो जनरली इसका वो अलग करते हैं, इसको तो फर्मेंटेशन कहते हैं, वो अलग चीज़ हो गया। लेकिन ऐसे बहुत से बैक्टीरिया हैं जिसको इनऑर्गेनिक बैक्टीरिया कहा जाता है, कहा भी जाता है उस बैक्टीरिया का नाम है इनऑर्गेनिक बैक्टीरिया। तो वैसे बैक्टीरिया जो होते हैं उसे इनऑर्गेनिक मतलब अकार्बनिक पदार्थ को सिंथेसाइज करके ऊर्जा प्राप्त करते हैं। ठीक है, ये सूर्य और अवरक्त के तरंग से नहीं और ना ही कार्बनिक पदार्थ से, उसमें होगा इनऑर्गेनिक पदार्थ से, इसलिए आंसर होगा सी। ठीक है, अब हम लोग पांचवा प्रश्न चलते हैं। पांचवा प्रश्न आप दिख रहा होगा, लिखा गया है लाइट रिएक्शन या फोटोकेमिकल अभिक्रिया किसके अंदर होता है। ये प्रकाश के से जो अभिक्रिया होता है, यह प्रश्न आप समझिएगा ये किससे है, हम बता थोड़ा सा बता दें तो चॉइस पर आते हैं। यह है आपका प्रकाश संश्लेषण से। प्रकाश संश्लेषण में दो तरह की अभिक्रिया होती है, एक लाइट रिएक्शन एक डार्क रिएक्शन। तो उसी से प्रश्न है, तो क्वेश्चन है लाइट रिएक्शन या फोटोकेमिकल अभिक्रिया किसके अंदर होता है। चॉइस ए है स्ट्रोमा, बी है ग्राना, सी है साइटोप्लाज्म, डी है नन।
आप अपना आंसर देखिए, आपको जो उचित लग रहा है उसमें लिखिए। और इसका सही आंसर है ग्राना, बी। इसका सही आंसर है ग्राना। और ग्राना में जो होता है, ये देखिए इसका आंसर है ग्राना। ग्राना जो है कहाँ पर होता है? ये हरित लवक में सिक्के के आकार का बना हुआ इस तरह से रहता है। इस तरह से देखते होंगे, इस पर, इस पर, इस पर, इस तरह से ऐसे ऐसे करके रहते थे, इसको ग्राना कहा जाता था, ठीक है। और ये सब ग्राना जो होते थे, किसी जब हम क्लोरोप्लास्ट को देखते हैं तो उसके अंदर बहुत सारा पदार्थ रहता था जिसको एस्ट्रोमा कहते थे। ये सब जो पदार्थ हो गया ये सब एस्ट्रोमा हो गया, और ये ग्राना हुआ, ग्राना ये हुआ, ये ग्राना हुआ। और एस्ट्रोमा कौन हुआ? इसका जो तरल पदार्थ है उसको हम लोग एस्ट्रोमा कहते थे। ये है एस्ट्रोमा। तो एस्ट्रोमा जो है खाली भाग है। एस्ट्रोमा जो है वो तरल पदार्थ होता है, मैट्रिक्स को एस्ट्रोमा कहते हैं, जो मैट्रिक्स है उसको, और जो सिक्के तरह तरह के होते हैं उसको ग्राना कहते हैं। और ये जो ग्राना आपस में जुड़े रहते थे उसको इसको कहते थे लैमेली। और ये पूरा गुच्छा का नाम होता था थैलोक्वाइड्स। तो ये पूरा पूरा जो बड़ा हुआ इसका थैलोक्वाइड्स, इसको थैलोक्वाइड्स कहेंगे। तो इस तरह से आपका जो भी पदार्थ हैं उसमें से ये एक ध्यान देने की बात है कि ये हरित लवक में तीन तरह का चीज़ होता है। एस्ट्रोमा जो तरल भाग है, सिक्के की तरह एक सिक्का का हम कहेंगे ग्राना, और जो गुच्छा है ये पूरा गुच्छा का नाम इसको हम कहेंगे थैलोक्वाइड्स, और साइटोप्लाज्म यहाँ से कोई संबंध नहीं है, ठीक है। तो यहाँ आपका चॉइस में से ढूंढना था कि कौन में लाइट रिएक्शन होता है। तो आपको हम ये डिस्कस आपको पहले वीडियो में हम कर चुके हैं, जब आपको कोशिका पढ़ाए हुए तो, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि हरित लवक के ग्राना में क्लोरोफिल पाया जाता है, और क्लोरोफिल में ही रासायनिक अभिक्रिया, फोटो केमिकल अभिक्रिया या लाइट रिएक्शन होता है। तो लाइट रिएक्शन जब भी पूछा जाए तो ग्राना में होता है। ग्राना में क्यों होता है? क्योंकि ग्राना में क्लोरोफिल होता है, ठीक है, इसलिए आंसर होगा बी। ओके, अगर डार्क अभिक्रिया पूछा जाए यहीं पर तो आप डार्क अभिक्रिया कहते हैं स्ट्रोमा में, है ना, तो डार्क अभिक्रिया स्ट्रोमा में होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, हम अगला प्रश्न पर आते हैं। छठा प्रश्न है, निम्न में से किसमें श्वसन का दर सबसे अधिक होता है? श्वसन का दर सबसे अधिक किसमें होता है? चलिए चॉइस है ये ऊंचा तथा लंबा पेड़ में, बी घास में, सी अंकुरित बीज में, डी पत्ती के कली में। तो इसका आंसर आप जान लें कि इसका आंसर क्या होगा, आप अपना देखिए, उसके बाद आप सही आंसर जान लीजिए कि इसका आंसर है अंकुरित बीज में होता है। अंकुरित बीज में, क्योंकि जब अंकुरन होता है उस समय सबसे अधिक ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, सबसे अधिक ऊर्जा की ज़रूरत होती है, इसलिए अंकुरित बीज में सबसे तेज श्वसन दर होता है। ओके, चलिए ठीक है। अगला प्रश्न है, क्रेब्स चक्र किसमें होता है? क्रेब्स चक्र किसमें होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, ये बी है हरित लवक में, सी है जीव द्रव्य में, डी है राइबोसोम में। तो यहाँ पर गौर करने की ज़रूरत है कि ये श्वसन से है और श्वसन में आप इसको जाने होंगे कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ऑक्सीसोम में श्वसनीय एंजाइम होते हैं, इसलिए इसका आंसर होना चाहिए माइटोकॉन्ड्रिया। इसका आंसर होना चाहिए माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि क्रेब्स चक्र माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ओके, आपको पता है, ये चीज़ हम बताए हुए हैं आपको। ऐसे श्वसन में भी आप यहाँ भी पढ़े होंगे, अभी जब हम कोशिका का वीडियो डालें उसमें आप देख सकते हैं, इस पर भी हम चर्चा किए थे। तो आगे बढ़ते हैं, इसको ये क्वेश्चन आप बहुत आराम से जवाब देंगे इसको। चलिए अगला है क्वेश्चन नंबर आठ, फल को पकने में कौन सा गैस मदद करता है? फल को पकने में कौन सा गैस मदद करता है? CO2 gas, methane gas, ethylene gas और N2 gas. ये चार चॉइस में आप इसका आंसर जानते होंगे, तो अपना लिखिए और इसका आंसर हम आपको सही आंसर बता रहे हैं। तो इसका आंसर, सही आंसर है इथिलीन। इथिलीन जो है, इथिलीन बहुत ही सदा सभी फलों में, सभी फलों में ये सभी फलों को पकने के लिए ये ज़रूरी होता है, क्योंकि इथिलीन एक एंजाइम के रूप में काम करता है और ये फल को पकने में मदद करता है। जबकि CO2 और मीथेन गैस, ये ईंधन, ये CO2 gas तो ग्रीन हाउस गैस है, मीथेन भी है, लेकिन ये सब फलों को पकने में मदद नहीं करता है। नाइट्रोजन गैस जो है वो एक प्रकार का वातावरण का सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला गैस है। तो इस तरह से हमारा जो इसमें जो फलों का पकने वाला गैस है या पकने में सहायता करने वाला गैस है वो इथिलीन गैस है। और एक एक एंजाइम के रूप में कभी कभी आपसे ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा गैस एंजाइम, कौन सा गैस, सॉरी एंजाइम बार बार बोल रहे हैं, सॉरी, हार्मोन के रूप में, यहाँ वृद्धि हार्मोन के जैसे होता है ना, वृद्धि हार्मोन या वृद्धि अवरोधक हार्मोन या फिर फलों को पकने वाला हार्मोन, तो आप जानते होंगे कि जैसे gibberellin, auxin, ethylene, abscisic acid, cytokinin, ये सब हार्मोन है पादप में। और वही पादप का एक विशेष हार्मोन होता है गैस के रूप में इथिलीन। इथिलीन गैस में एक हार्मोन के रूप में काम करता है जो फलों को पकने में मदद करता है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, इसको आप समझ गए होंगे इसके विषय में। आगे आते हैं नौवां क्वेश्चन, ईख में ज़्यादा शर्करा उत्पन्न करने के लिए किस पदार्थ को, किस पदार्थ का स्प्रे उचित होगा? देखिए ये भी एक हार्मोन से ही क्वेश्चन है। अब यहाँ पर हम इस इस ईख में अगर आप ज़्यादा शर्करा चाहते हैं तो ईख में आप कौन सा पदार्थ का स्प्रे करेंगे? ये चॉइस दिया है ये ethylene, B cytokinin, C gibberellin और डी आई ए ए। ये फुल फॉर्म होता है इसका इंडोल एसिटिक एसिड। तो आप ये चार चॉइस में जो उचित आंसर लगे आप इसको अपने नोटबुक में पुट कीजिए, हम सही आंसर बता रहे हैं। चलिए इसका सही आंसर देखते हैं कौन सा है। तो इसका सही आंसर है जिब्रेलिन। इसका सही आंसर है जिब्रेलिन। आप इथिलीन के विषय में अभी हम चर्चा कर चुके हैं कि यह भी एक हार्मोन है। साइटोकाइनिन भी एक हार्मोन है और ग्रोथ हार्मोन होता है। और जिब्रेलिन जो होता है ये वृद्धि हार्मोन है और ऐसा हार्मोन जो कि अगर कोई पेड़ पादप विकास नहीं कर रहा है तब हम जिब्रेलिन का छिड़काव करते हैं और इसके छिड़काव करने से ये जड़ों को, उसके कोशिकाओं को की लंबाई बढ़ा देता है, उसके तना को मोटा कर देता है, उसके तना को लंबा भी कर देता है। तो हमें जैसे अगर ईख में ज़्यादा, अगर ईख का वृद्धि नहीं हो रहा है तो हम इसमें जिब्रेलिन हार्मोन का चॉइस करेंगे और जिब्रेलिन हार्मोन या जिब्रेलिन पदार्थ को अगर उस पर छिड़कते हैं तो उसकी लंबाई और मोटाई बढ़ जाएगी, जिससे हमें अधिक शर्करा उत्पन्न होगा। ठीक है, तो इसका आंसर होगा जिब्रेलिन। ठीक है, चलिए thank you. आगे हम लोग बढ़ते हैं, दस नंबर पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। पेड़ पौधे के जड़ से कवक का सहजीवी संबंध को कहा जाता है। चलिए आप एक बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। पेड़ पौधा के जड़ में यदि कवक रहे और दोनों के बीच में कवक और जड़ के बीच में एक संबंध सहजीवी सहजीवी के संबंध का रिश्ता रहे, दोनों को लाभ हो, तो उस संबंध को क्या कहा जाएगा? लाइकेन, माइकोरिजा, दोनों, कोई नहीं। चलिए इसका आंसर देखिए क्या है आपके हिसाब से, उसके बाद आप इसका सही आंसर देख लिखते हैं हम लोग। तो चलिए इसका सही आंसर को हम लोग देखते हैं। सही आंसर है इसका माइकोराइजा। माइकोराइजा, ये माइकोराइजा जो है ये कवक और जड़ के बीच के संबंध को माइकोराइजा कहा जाता है, जिसमें कवक को भी लाभ मिलता है, उसको आश्रय मिल जाता है और उससे वो अपना कुछ सड़े गले पदार्थ से भोजन प्राप्त करते रहता है। और कवक से के सड़ने गलाने से पेड़ पौधों को उर्वरता मिल जाती है, इसके जड़ को उर्वरता मिल जाती है, इसलिए दोनों को लाभ होता है। इसलिए ऐसे संबंधों को माइकोराइजा कहा जाता है। लाइकेन जानते होंगे कि लाइकेन एक अलग संबंध है जिसमें शैवाल और कवक के बीच के संबंध को लाइकेन कहते हैं। तो यहाँ पर लाइकेन नहीं होगा, यहाँ पर आंसर होगा माइकोरिजा। ओके, चलिए हम लोग अगला प्रश्न पर आते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर। प्रश्न है, प्लाज्मोलाइसिस होता है, प्लाज्मोलाइसिस होता है, ये है बाह्य परासरण, बी है अंतःपरासरण, सी है रिवर्स ऑस्मोसिस, डी है नन। तो चलिए आप इसका आंसर आप सोचिए अपने हिसाब से क्या होना चाहिए, और हम चर्चा करते हैं। फिर आप इस पर आते हैं, प्लाज्मोलिसिस को समझाते हैं पहले है क्या। तो प्लाज्मोलिसिस का मतलब होता है कि जब कभी कोशिका को ऐसे पदार्थ में रखा जाए, ऐसे विलयन में रखा जाए जो कि उसका जो जीव द्रव्य है, जो जो उस कोशिका के अंदर का जो प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म है, वो उसके अंदर का जल बाहर निकलने लगे और वो अंदर में इतना छोटा हो जाए कि वो कोशिका मर जाए, कोशिका ख़त्म हो जाए, उसका छोटा हो जाने से प्लाज्मा का जो उसका जल निकल जाने से, डिहाइड्रेशन हो जाने से, तो उसको कहा जाता है प्लाज्मोलाइसिस। लाइसिस मतलब मर जाना, है ना। तो ये हम आपको जब प्लाज्मा मेम्ब्रेन बता रहे थे तो वहाँ पर हम चर्चा किए थे, आप देखे होंगे अगर वीडियो कोशिका का तो आप देख लीजिएगा, लिंक आपका दिया हुआ है पीछे के वीडियो में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप जाकर देख लेंगे। तो उसमें आप प्लाज्मोलिसिस पर चर्चा भी किए हुए हैं, तो आप समझ रहे होंगे कि इसका आंसर होना चाहिए कौन सा। तो चलिए इसका आंसर हम देखते हैं कि आंसर क्या होना चाहिए। इसका आंसर है बाह्य परासरण। बाह्य परासरण मतलब कि जब परासरण तीन, परासरण दो तरह से होता था, बाह्य परासरण और अंतःपरासरण। तो बाह्य परासरण में होता था कि जल जब उसका कोशिका से जब बाहर निकलने लगे तब कहते थे बाह्य परासरण, और कोशिका के अंदर जाए तो कहते थे अंतःपरासरण। तो यहाँ पर जब कोशिका को अधिक लवण युक्त विलयन में डुबा देते हैं तो बाह्य परासरण होता है, अधिक नमक घुला हुआ हो उसमें डुबा देते हैं तो बाह्य परासरण होता है, जिससे प्लाज्मोलाइसिस हो जाता है। तो प्लाज्मोलिसिस में बाह्य परासरण होता है। जैसे कि आप इसका एक उदाहरण हम बताए थे, जैसे हम लोग अचार में ज़्यादा नमक डाल देते हैं, इससे फ़ायदा क्या होता है कि यदि उसमें बैक्टीरिया पनपेगा तो बैक्टीरिया के कोशिका का प्लाज्मोलिसिस हो जाएगा और बैक्टीरिया मर जाएगा, जिसके कारण वहाँ पर बैक्टीरिया पनप नहीं पाएगा। इसीलिए हम लोगों का अधिक नमक डालने से अचार बहुत दिनों तक सुरक्षित रहता है, है ना। तो चलिए आप इसको समझ गए होंगे। आगे प्रश्न पर आते हैं, बारह नंबर, वाष्पोत्सर्जन को मापा जाता है। आपको बताना है कि कैसे वाष्पोत्सर्जन को किस से मापा जाता है, पोटेंशियोमीटर से, पोटोमीटर से, हाइड्रोमीटर से। तो इसमें आप अपना आंसर पुटअप कीजिए और सही आंसर बताइए क्या है।
अब हम समझ रहे हैं कि आप अपना आंसर लगा लिए होंगे। तो इसका आंसर है पोटोमीटर। इसका आंसर है पोटोमीटर, बी चॉइस। पोटोमीटर, क्योंकि जो पोटोमीटर होता है ये एक विशेष तरह का होता है जिसमें ये बताता है कि कितना जल बाहर निकल रहा है। तो ये पोटोमीटर का एक तरीके बताने के लिए होता है वाष्पोत्सर्जन को। और पोटेंशियोमीटर के विषय में जानते होंगे ये पोटेंशियल को मापने के लिए रहता है। हाइड्रोमीटर जो होता है जल के, के जल की जो गति होता है, घनत्व होता है उसको मापा जाता है, जल के घनत्व को मापा जाता है हाइड्रोमीटर से। तो हम लोग आते हैं इस प्रश्न को इस समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं तेरह नंबर पर। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, रिक्तिका का आवरण को कहा जाता है। रिक्तिका का आवरण को कहा जाता है। रिक्तिका के आवरण को क्या कहेंगे हम लोग? रिक्तिका समझ रहे हैं कि जो कोशिका में, पादप कोशिकाओं में बड़े आकार का दिखाई देता है उसके आवरण के विषय में पूछा जा रहा है आपको। चॉइस ये है मायोब्लास्ट, बी है टोनोप्लास्ट, सी है प्लाडिस्टो, प्लाडी, प्लास्टिडोम, डी है नन, कोई में कोई नहीं। तो इसमें देखिए आंसर अपना लगा लीजिए। हम आप पर आते हैं, हमें लगता है अब आप आंसर अपना लगा लिए होंगे। अब इसका सही आंसर हम बता देते हैं। इसका सही आंसर है टोनोप्लास्ट। टोनोप्लास्ट जो कि रिक्तिका के बाहर का एक आवरण होता है उसको कहते हैं टोनोप्लास्ट। यह रिक्तिका एक निर्जीव पदार्थ होता है, इसके अंदर निर्जीव पदार्थ भरे रहते हैं, बेकार पदार्थ भरे रहते हैं। जबकि जो कोशिका के जो सबसे बाहर का आवरण होता है उसको कहते हैं प्लाज्मा झिल्ली। तो प्लाज्मा झिल्ली से अलग तरह की झिल्ली होती है, इसे कहा जाता है टोनोप्लास्ट। प्लास्टिडोम अलग चीज़ है, मायोब्लास्ट अलग चीज़ है। मायोब्लास्ट है जो हमारे कोशिकाओं, सॉरी, जो हमारे मांसपेशी की कोशिका होता है उसे मायोब्लास्ट कहा जाता है। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्लास्टिडोम के विषय में हम आगे इसी प्रश्न में चर्चा करेंगे। आगे बढ़ते हैं, वहाँ पर हम बात करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवाणुओं में किस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है? जीवाणुओं में किस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है? चॉइस ए है चालीस एस, बी है सत्तर एस, डी है सॉरी सी है अस्सी एस, डी है साठ एस। अब आप इसको आंसर अपने हिसाब से लगाइए और हम चर्चा करते हैं आपके राइबोसोम के विषय में। राइबोसोम के विषय में आपको हम फिर बताए हुए थे ये राइबोसोम दो प्रकार का होता था। एक अविकसित कोशिकाओं में जो पाया जाता था उसे सत्तर एस कहते थे और जो विकसित कोशिकाओं में पाया जाता था उसे अस्सी एस कहते हैं। तो यह चूँकि आप जानते होंगे जीवाणु एक क्या है, जीवाणु एक अविकसित कोशिका रखने वाला जीव है, इसलिए आंसर होगा सत्तर एस। जीवाणु जो है प्रोकैरियोटिक कोशिका रखता है, इसलिए आंसर होना चाहिए सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम होता है। ओके, तो हम लोग इसको समझ गए। आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन।
नारियल के पानी में कौन सा पदार्थ की अधिकता होती है? नारियल के पानी में कौन सा पदार्थ की अधिकता होती है? चॉइस है A auxin, B gibberellin, C cytokinin, D A B A. इसका मतलब होता है एब्सिसिक एसिड। तो ये ए बी ए शॉर्ट में लिखा गया है एब्सिसिक एसिड को। चलिए अब हम आपको कुछ समय देते हैं, ब्रेक देते हैं ताकि आप अपना आंसर लगाइए और फिर हम चर्चा करते हैं इन प्रश्नों के चॉइस पर। देखिए ये नारियल के पानी में जो है ये सभी चॉइस जो दिए गए हैं वो सभी का सभी एक हार्मोन है और हार्मोन पदार्थ के विषय में चॉइस दिया गया है। तो आपको इसी चारों हार्मोन में से कोई चुनना है। तो हम बता देते हैं ऑक्सिन भी, ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, ये तीन जो चॉइस हैं ए बी सी, ये तीनों एक वृद्धि हार्मोन है। और डी जो चॉइस है ए बी ए लिखा हुआ है जिसको एब्सिसिक एसिड कहते हैं, तो एब्सिसिक एसिड जो होता है ये वृद्धि रोधक हार्मोन है। ठीक है, अब इसमें से आपको जो आंसर है इसमें सही आंसर है साइटोकाइनिन है। और साइटोकाइनिन ही सबसे अधिक मात्रा में नारियल के पानी में रहता है और साइटोकाइनिन एक प्रकार का वृद्धि हार्मोन है। ये पदार्थ आपको ध्यान में रखना है कि उसमें ऑक्सिन और जिब्रेलिन सभी रहते हैं, लेकिन जो सबसे अधिक मात्रा रहता है वो साइटोकाइनिन रहता है। ठीक है, जो कि एक वृद्धि हार्मोन होता है। ठीक है, आगे बढ़ें, कौन एक वृद्धि हार्मोन नहीं है? फिर वही क्वेश्चन है, हार्मोन से ही क्वेश्चन है, पादप हार्मोन से। कौन एक वृद्धि हार्मोन नहीं है? ये है auxin, gibberellin, cytokinin, D abscisic अम्ल। इस प्रश्न का चर्चा अभी हम जस्ट ऊपर में कर चुके हैं, तो यहाँ पर आपको हम अभी कह ही रहे थे कि ये ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन ये तीनों वृद्धि हार्मोन है। तो बचा कौन? एब्सिसिक अम्ल, जो एब्सिसिक एसिड है ए बी ए, वही है जो एक वृद्धि हार्मोन नहीं है। तो आंसर होगा डी एब्सिसिक अम्ल। ठीक है, अब अगला प्रश्न है सत्रह, निम्न में से कौन अपघटक वर्ग के अंदर आता है? यानी एक क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन अपघटक वर्ग, अपघटक वर्ग मतलब डिकम्पोज, डिकम्पोजर में आता है। ठीक है, तो डिकम्पोजर में कौन कौन आता है? बाघ, ए चॉइस, बी चॉइस में कवक, सी में शैवाल और डी में पादप। अब इसमें देखिए कि कौन है अपघटक, तो देखिए आप अपना आंसर लिखिए। और अब हम लोग जानते हैं कि जो वर्ग को बांटा गया है जीवों को, एक बांटा गया है उत्पादक वर्ग, एक बांटा गया है उपभोक्ता वर्ग और एक को कहा गया है अपघटक वर्ग। तो ये है जो कवक है, इसमें हमारा कवक जो आता है ये अपघटक वर्ग में होता है। अपघटक मतलब जैसे कोई भी पदार्थ अगर जो सड़ गल जाता है, मर जाता है, उसको ख़त्म कर दे, उसको धीरे धीरे नष्ट कर दे और मिट्टी में मिला दे, उसे कहा जाता है अपघटन कर देना। तो बड़े बड़े पेड़ पौधे या कोई भी जीव जंतु मरते सड़ते गलते हैं तो कवक उसका धीरे धीरे उसका अपघटन करके उसके अलग अलग मिट्टी के पदार्थ में मिला देता है, समाप्त कर देता है। ऐसे पदार्थ, ऐसे जीवों को कहा जाता है अपघटन करना, और ऐसे जीवों को कहेंगे अपघटक या डिकम्पोजर। तो कवक हमारा एक डिकम्पोजर है, जबकि बाघ डिकम्पोज नहीं करता, वो अपना सीधा खाता है लेकिन भोजन करता है तो वो डिकम्पोज नहीं करता है। शैवाल जो है ये उत्पादक में आता है, जो कि खुद प्रकाश संश्लेषण करके भोजन बनाता है, ठीक है। तो इसमें आंसर होगा, और पादप भी एक उत्पादक वर्ग में आता है, तो आंसर जो बी है कवक, वो केवल अपघटन करता है, इसलिए ये सेप्रोफाइटिक होता है, जो मृत पदार्थ पर जीवित रहता है, जिसको मृत उपजीवी भी कहते हैं। तो आंसर होगा इसमें कवक। और आगे बढ़ते हैं हम लोग अठारह नंबर क्वेश्चन पर, किसमें स्वपोषी तथा परपोषी दोनों गुण होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन बड़ी मुश्किल से मिलता है आपको। ऐसा कौन सा पादप है जिसमें स्वपोषी तथा परपोषी दोनों गुण होता है? यूग्लीना, कवक, शैवाल, मनुष्य। तो चलिए आप अपना आंसर लिखिए। आप तो ज़रूर मनुष्य लिख रहे होंगे कि हम लोग अपना पोषण खुद कर लेते हैं और दूसरा भी पोषण कर देते हैं, लेकिन नहीं, आप ऐसा ना सोचें। इसमें आंसर होगा, अब हम सही आंसर पर आते हैं, इसमें आंसर है यूग्लीना। यूग्लीना एक ऐसा जीव है जो सूर्य के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण करके स्वपोषण भी कर लेता है और अंधेरे में सूर्य का प्रकाश नहीं रहता है तो ये मृतोपजीवी जैसा सड़े गले पदार्थों से भी अपना भोजन प्राप्त कर लेता है। मृतोपजीवी से जैसे कवक प्राप्त करता है भोजन वैसे ही, तो इसलिए ये परपोषी भी हो जाता है और स्वपोषी भी होता है। इसलिए इसे पादप और जंतु के बीच का लिंक भी कहा जाता है, बीच का कड़ी भी कहा जाता है, ठीक है। कवक तो जानते हैं ये परपोषी है, यानी जो मृतोपजीवी है, मरे हुए पदार्थों का भोजन करता है, मरे हुए पदार्थों पर जीवित रहता है। शैवाल जो है उत्पादक है, यानी ये स्वपोषी हो जाएगा, अपना भोजन खुद बनाता है। और मनुष्य पूरी तरह से परपोषी है, ये कुछ नहीं कर सकता है, इस दूसरे जीवों पर निर्भर रहता है। तो हमारा ये आंसर होगा यूग्लीना। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर पर आते हैं। हरित लवक के अंदर पाए जाने वाला डीएनए को कहा जाता है। चलिए एक हरित लवक जो होता है, जिसको क्लोरोप्लास्ट भी हम कहते हैं, ये इसके अंदर डीएनए होता है, जानते होंगे। ये एक प्रकार से सेमी ऑटोनोमस ऑर्गन होता है, माने अर्ध अर्ध स्वायत्त अंग होता है कोशिका का, जिसमें खुद अपना डीएनए, खुद अपना राइबोसोम, खुद अपना ये ऊर्जा बनाने के लिए इसका खुद अपना ऊर्जा बना लेता है, खुद अपना अपने जैसा खुद हरित लवक बना लेता है। तो इसलिए हरित लवक के विषय में जब हम क्लास किए तो आप लिए हैं वीडियो में तो आपको देखेंगे कोशिका का क्वेश्चन है ये। तो वहाँ पर हम ये बताए थे कि इसके अंदर डीएनए भी पाया जाता है। तो आपको जो इसमें देना है कि ये कौन सा डीएनए को क्या कहते हैं। तो पहला जो है इसमें ए में है डोम, इसके डीएनए को कहा जाता है, ए में डोम, बी में प्लास्टिड्स, सी में प्लास्टिडोम, डी में सर्कुलर डीएनए। तो आंसर दीजिए आप अपना, और हम सही आंसर पर आते हैं। इसका सही आंसर है प्लास्टिडोम। देखिए प्लास्टिडोम या सर्कुलर डीएनए दो चीज़ यहाँ पर चॉइस में दिया हुआ है। तो हम आपको बता देंगे कि ये सर्कुलर डीएनए जो होता है, ये इसका डीएनए जो होता है, देखिए ये हरित लवक कैसा होता है, हरित लवक जानते हैं ऐसा होता है। अब हरित लवक के अंदर जो स्पेशली हम बताए थे कि बहुत सा चीज़ें आप इस तरह से ये रहता है, जिसको हम कहते थे थाइलोक्वाइड्स है, थाइलोक्वाइड्स हैं, थाइलोक्वाइड्स, और इस थाइलोक्वाइड्स के बीच में लैमेली रहता है, ये सब चीज़ें हैं। अब उसमें से इसमें कहीं कहीं गोल गोल इस तरह से गोल गोल डीएनए पाए जाते हैं। इसी डीएनए का नाम है सर्कुलर डीएनए कहते हैं वहाँ पर, लेकिन सर्कुलर डीएनए का प्लास्टिड्स में होने के लिए इसके प्लास्टिडोम कहा गया है। प्लास्टिड्स यानी लवक में होने के कारण इसका नाम रखा गया है प्लास्टिडोम। ओके, तो इसका आंसर होगा प्लास्टिडोम। यदि चॉइस में प्लास्टिडोम नहीं रहे तो आपका आंसर होगा सर्कुलर डीएनए। ठीक है, तो यहाँ बेटर आंसर है प्लास्टिडोम, और अगर प्लास्टिडोम नहीं होता तो आंसर देते सर्कुलर डीएनए। ओके, चलिए हम 20 नंबर पर आते हैं, प्रश्न संख्या 20 पर। क्लोरोफिल ए तथा क्लोरोफिल बी, यहाँ सी एच एल लिखे हैं शॉर्ट में, क्लोरोफिल ए तथा सी एच एल एल मानी क्लोरोफिल बी का अनुपात किसी विकसित पादप में होता है। मतलब बड़े पादप की बात कर रहा है, विकसित पादप मतलब बड़े पादप में क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी का अनुपात कितना होता है। चॉइस ए है तीन अनुपात एक, बी है एक अनुपात तीन, सी है एक अनुपात एक, डी है एक अनुपात चार। चलिए आप अपना आंसर सोचिए, तब तक हम चर्चा करते हैं आपका। चलिए हम बता दें कि क्लोरोफिल में हम जब प्लास्टिक्स का ही क्वेश्चन है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है, ये सब का भी आजकल प्रश्न को अंदर से लिया जाता है। क्लोरोफिल कई प्रकार के होते थे, इसमें chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C, chlorophyll D, chlorophyll A, E, इस तरह से क्लोरोफिल सात आठ प्रकार के बांटे गए हैं। उसमें से सात प्रकार प्रमुख हैं और उसमें सबसे जो ज़्यादा प्रमुख है क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी होता है। और ये क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल लगभग लगभग सभी जीवों में पाया जाता है। ये इसको सभी जीवों में होना ही होना है। तो कितना होता है बड़े पादप में, इसके विषय में आपको जानना है। तो आप अपना आंसर सोच लिए होंगे और मेरे इसके आप आपको हम बता दें इसका सही आंसर है तीन अनुपात एक। इसका सही आंसर है तीन अनुपात एक। तो मतलब यानी पचहत्तर प्रतिशत क्लोरोफिल ए होता है और पच्चीस प्रतिशत क्लोरोफिल बी होता है। तो सभी पादप में क्लोरोफिल ए तो होता ही होता है और बी भी होता है, लेकिन इसमें सबसे अधिक जो मात्रा होता है क्लोरोफिल ए का होता है। तो आपका प्रश्न ये भी बन सकता है कि सबसे अधिक अधिक मात्रा में कौन सा क्लोरोफिल पाया जाता है, तो आंसर होगा क्लोरोफिल ए, है ना। और अलग अलग जीवों में अलग अलग तरह का होता है, जैसे जीवाणुओं वगैरह में अलग अलग तरह पाया जाता है, लेकिन यहाँ पर हम बड़े पादप की बात कर रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर हम इसको क्वेश्चन इक्कीस नंबर पर आते हैं। ब्रेन या मस्तिष्क से, हम लोग का जो मनुष्य का जो मस्तिष्क होता है उसकी बात कर रहे हैं, ब्रेन से मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड क्रेनियम से बाहर किस छिद्र से निकलता है? मतलब हम लोग का जो मस्तिष्क है, जो मनुष्य का जो मस्तिष्क है, उससे मेरुरज्जु जो बाहर आएगा, रीढ़ के हड्डी के अंदर से होते हुए कमर तक जो फैलता है उसको कहते हैं मेरुरज्जु, वो किस छिद्र से निकलता है? तो उसका चॉइस है इक्कीस का ए में है फोरामेन, बी में है मैग्नम फोरामेन, सी में है पीट, डी में है नन, मतलब कोई नहीं। चलिए आप अपना आंसर सोचिए और इसका आप आंसर लिखिए, क्या है आपका। हम आपको सही आंसर बता रहे हैं इस बीच में, आप इसको समझिए। देखिए इसका आंसर है मैग्नम फोरामेन। देखिए जो हमारा मस्तिष्क है वो एक क्रेनियम के अंदर स्थित है, जो हड्डी का बना हुआ है, कटोरा की तरह है, और कटोरा की तरह है, उस कटोरे में मस्तिष्क रखा हुआ है। उस मस्तिष्क से जुड़ा हुआ एक लंबा रस्सी की तरह एक स्पाइनल कॉर्ड नीचे निकलता है, जो मस्तिष्क से बाहर आकर के कमर तक फैला रहता है, जिसे मेरुरज्जु कहते हैं। यह मेरुरज्जु एक विशेष छेद से निकलता है, हड्डी में जो के बीच में एक छेद होता है, बड़ा सा छेद, उसे कहते हैं मैग्नम फोरामेन, और उसी छेद से ये घुस करके निकलता है। तो याद रखना है, बड़ा महत्वपूर्ण है मैग्नम फोरामेन, जिसे हमारा मेरुरज्जु बाहर आता है। अगला है बाईस नंबर क्वेश्चन, इम्यूनोग्लोबुलिन को किस नाम से जानते हैं? बड़ा महत्वपूर्ण है इम्यूनोग्लोबुलिन, अभी आप इसको देखिए, सोचिए, समझिए, कभी हम इसको बताए हुए हैं आपको। एक प्रो ये चॉइस है इसका, ये एक protein, B globulin, C antigen और डी एंटीबॉडी। इम्यूनोग्लोबुलिन किस नाम से जानते हैं? इम्यूनोग्लोबुलिन को किस नाम से जानते हैं? तो चॉइस देखिए, अभी हम आपका एक वीडियो बना करके दिए हुए हैं, इम्यूनिटी क्या है, इम्यूनिटी और वैक्सीन, एंटीजन, एंटीबॉडी। उसमें आप ये देखे होंगे कि हमने बताया है कि इम्यूनोग्लोबुलिन कितना प्रकार के बताए थे? तो चार प्रकार के बताए थे, I G G, I G M, I G A, I G D, इस है ना। तो इसमें immunoglobulin M, immunoglobulin A, immunoglobulin D, immunoglobulin G, इस तरह से। तो ये क्या है इम्यूनोग्लोबुलिन? तो इम्यूनोग्लोबुलिन क्या होता था? तो इसका आंसर है, आप इसका आंसर देखें तो ये है आपका एंटीबॉडी। ये एंटीबॉडी को ही इम्यूनोग्लोबुलिन कहते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन कहते हैं या एंटीबॉडी कहते हैं, एक ही चीज़ होती है, ठीक है। तो एंटीबॉडी का ही प्रोटीन के रूप में जब बोलते हैं तो इसको कहते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन, और जनरल भाषा में हम लोग बोलते हैं तो एंटीबॉडी बोलते हैं। इम्यूनोग्लोबुलिन जो है स्पेशली ग्लोबुलिन का प्रोटीन का सबसे सरल रूप है, सबसे सिंपल रूप होता है इम्यूनोग्लोबुलिन, और यही इम्यूनोग्लोबुलिन जो है एंटीबॉडी के रूप में कार्य करता है। इसलिए आपका इसमें इम्यूनोग्लोबुलिन किस नाम से जानते हैं हम लोग, तो एंटीबॉडी के नाम से जानते हैं, इसी को हम लोग एंटीबॉडी कहते हैं। ओके, चलिए ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन में। कोलेस्ट्रम से किस प्रकार की एंटीबॉडी प्राप्त होती है? ये भी बहुत ही बार पूछा गया है क्वेश्चन। कोलेस्ट्रम कहाँ पाया जाता है पहले आप ये जानते होंगे तभी आप इसका आंसर देंगे। और क्वेश्चन कोलेस्ट्रम के विषय में अभी हम बताए हुए थे, आपका ये इम्यूनिटी वाला क्लास हम जो लिए थे वीडियो उसमें आपका सब डाले हुए हैं, तो आप उसमें आप देख सकते हैं, आपका सब लिंक है, आप अगर चाहें तो फिर आप देख सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं, अन्यथा आप देखें तो आपको याद होगा तो आंसर लगाइए क्या होना चाहिए। चॉइस ये है इसका एक्टिव एंटीबॉडी, बी है पैसिव एंटीबॉडी, सी है इनेट एंटीबॉडी, डी है एडेप्टिव एंटीबॉडी। यानी चार प्रकार की एंटीबॉडी यहाँ दिया गया है। तो हम इसमें आंसर कौन सा होगा? देखिए कोलेस्ट्रम कहाँ से होता है तो पहले हम बता दें। कोलेस्ट्रम जो होता है माता के दूध से प्राप्त एक विशेष प्रोटीन होता है जो एंटीबॉडी होता है, उसी को कहा जाता है कोलेस्ट्रम। जो बच्चे के जन्म के बाद कहा जाता है कि उसे तुरंत माँ का दूध को देना चाहिए, माँ का पहला दूध पिलाना चाहिए। क्यों पहला दूध पिलाना चाहिए? क्योंकि माँ के दूध में जब बच्चा जन्म लेता है तो एक विशेष तरह का प्रोटीन बनता है। जानता है शरीर कि इससे अभी जो नवजात शिशु पैदा हुआ उसके पास अभी एंटीबॉडी नहीं होगा, इसलिए इसे रोग से बचाने के लिए एंटीबॉडी देने की ज़रूरत है। तो उस दूध में एंटीबॉडी प्रकृति मिला दिया है और प्रकृति इस प्रकार से उसकी रक्षा करता है कि एक तैयार एंटीबॉडी या एक प्रकार से तैयार एंटीबॉडी बच्चों को दे देता है दूध के बहाने या दूध की सहायता से। तो ऐसे एंटीबॉडी जिस जो रेडीमेड हो, जो रेडीमेड हो, जो बिल्कुल तैयार हो, वैसे एंटीबॉडी को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर है पैसिव एंटीबॉडी। इसको कहते हैं पैसिव एंटीबॉडी।
और जब हम वैक्सीन लेके एंटीबॉडी हमारा शरीर बनाता है तो इसको कहते हैं एक्टिव एंटीबॉडी। तो जब हम तैयार करते हैं वैक्सीन लेकर के तो उसको कहते हैं एक्टिव एंटीबॉडी। तो जैसे हम लोग पोलियो का टीका ले रहे हैं या हेपेटाइटिस का टीका ले रहे हैं तो वो हो गया एक्टिव एंटीबॉडी। लेकिन जो तैयार हम लोग कोलेस्ट्रम दूध में पीते हैं वो है पैसिव एंटीबॉडी। इनेट एंटीबॉडी जो माँ के प्लासेंटा से रक्त के माध्यम से जब हम गर्भ में रहते हैं, माता के गर्भ में जब शिशु रहता है उस समय जो उसको एंटीबॉडी मिलता है उसे कहा जाता है इनेट एंटीबॉडी। यानी माता से प्राप्त होने वाला अपने आप एंटीबॉडी को कहते हैं इनेट एंटीबॉडी। और जब हम जन्म ले लेते हैं तो विभिन्न रोगों की चपेट में आते रहते हैं, विभिन्न प्रकार की बीमारियां आती रहती है और उससे हमारे शरीर में दिन रात एंटीबॉडी बनते रहता है, वैसे एंटीबॉडी को कहते हैं एडेप्टिव एंटीबॉडी। ठीक है, तो इस तरह से एंटीबॉडी जो है ये विभिन्न प्रकार के एंटीबॉडी नाम से जानते हैं। अब आप समझ रहे होंगे कि ये सब भी एंटीबॉडी में से हमारा सही आंसर है पैसिव एंटीबॉडी, क्योंकि कोलेस्ट्रम एक रेडीमेड एंटीबॉडी है। अब इन सभी को आप बढ़िया से आप अगर वीडियो देखेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। आप देख सकते हैं इम्यूनिटी और, इम्यूनिटी और वैक्सीन का जो हमें एंटीबॉडी जो हम वीडियो बनाए हैं उसमें सारा ये आपके पास आंसर मिल जाएगा। अगला चौबीस नंबर क्वेश्चन है, भ्रूण के विकास क्रम में सबसे पहले किस अंग का निर्माण होता है? ये एम्ब्रियोलॉजी से क्वेश्चन है, भ्रूण विज्ञान से क्वेश्चन है। तो आप इसमें देखें कि भ्रूण जब बनता है माँ के गर्भ में तो उसमें सबसे पहले जायगोट के बाद मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला बनता है, उसके बाद फिर अंग बनना शुरू होता है। तो अंग बनने के क्रम में सबसे पहले कौन सा अंग बनता है? तो चॉइस है ये फेफड़ा, बी ब्रेन, ब्रेन माने मस्तिष्क, सी हृदय, डी आँख। तो इसका आंसर क्या होगा? आप अपना सही आंसर लगाइए। अब आप समझ रहे होंगे क्वेश्चन कहाँ पूछा जा रहा है कि विकास क्रम में सबसे पहले कौन सा अंग तैयार होगा, सबसे पहला कौन सा अंग काम करेगा, कौन सा अंग विकसित होगा, उसके बाद दूसरा होगा। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देखते हैं। इसका सही आंसर है हृदय। इसका सही आंसर है हृदय। हार्ट जो होता है सबसे पहले हार्ट बनता है, उसके बाद अन्य अंग बनते हैं, उसके बाद ब्रेन बनना शुरू होता है, उसके बाद फिर नोटोकॉर्ड बनता है, हाथ पैर बनते हैं, फिर बाद में आपके अट्ठाईसवें सप्ताह तक इसका आँख भी बन के तैयार हो जाता है चौबीसवें सप्ताह में। तो यानी आप देख लीजिएगा सब बन जाता है, वो बात हम ये बहुत सा है, लेकिन सबसे क्वेश्चन है आपका पहला कौन बनेगा सबसे पहले, तो इसमें होगा हर हृदय। और हृदय आपका आठवां सप्ताह से धड़कना भी शुरू हो जाता है, आठवां सप्ताह से धड़कना भी शुरू हो जाता है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसको पूछा भी जाता है आपसे, इसलिए ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर क्वेश्चन, अंडाणु तथा शुक्राणु किस प्रकार का कोशिका होता है? ये कोशिका का प्रकार पूछा रहा है, अंडाणु और शुक्राणु किस प्रकार का कोशिका है। चॉइस नंबर देखिए, ए डिप्लॉयड कोशिका टू एन लिखा हुआ है, बी हैप्लॉयड कोशिका एन, सी दोनों तरह का, डी नन।
अंडाणु और शुक्राणु में जो कोशिका, अंडाणु और शुक्राणु दोनों एक कोशिका है, ठीक है। अंडाणु जो होता है ये न, मादा युग्मक कोशिका कहा जाता है, शुक्राणु को नर युग्मक कोशिका कहा जाता है। मतलब इसको अंडाणु को फीमेल गैमेट कहते हैं और शुक्राणु को मेल गैमेट कहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों में से आपको दोनों लगभग लगभग जो गुणसूत्र होते हैं दोनों में बराबर होते हैं, लेकिन इसी आधार पर आपको चॉइस में लिखना कि डिप्लॉयड होगा कि हैप्लॉयड होगा। तो बस आप इसका आंसर आप समझ गए होंगे क्या होगा। तो चलिए इसका आंसर है, सही आंसर क्या है, हैप्लॉयड कोशिका। हैप्लॉयड मतलब जिसमें गुणसूत्र आधा होती है उसे कहा जाता है हैप्लॉयड कोशिका। और जानते होंगे कि अंडाणु में भी कोशिका अंडाणु में भी तेईस गुणसूत्र होते हैं और शुक्राणु में भी तेईस गुणसूत्र होते हैं, और जब दोनों मिलते हैं तब हो जाता है छियालीस गुणसूत्र और उसको कहते हैं जायगोट, और उस समय हो जाता है ये डिप्लॉयड कोशिका। कौन जायगोट होगा डिप्लॉयड कोशिका, और जो अंडाणु और शुक्राणु है वो है हैप्लॉयड कोशिका। इसको, इसमें जो गुणसूत्र होते हैं अगुणित होते हैं, अगुणित होते हैं मतलब आधा होते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन में जायगोट में होने, होने वाला होना चाहिए, जायगोट में होने वाला सतत कोशिका विभाजन को कहा जाता है। जायगोट में होने वाला सतत कोशिका विभाजन को कहा जाता है। जो निरंतर कोशिका विभाजन लगातार शुरू हो जाता है जायगोट में जैसी, उसको कह, कह सकते हैं। तो कोशिका विभाजन का क्या नाम है, तो ये स्पेशली उसमें क्या, उसको हम लोग क्या कहेंगे, चॉइस में ये है मोरुला, बी है गैस्ट्रुलेशन, सी है क्लीवेज, डी है ब्लास्टुलेशन। तो इसका आंसर है, आप देखिए अपने हिसाब से सोचिए क्या होना चाहिए। आपको ये हम भ्रूण विज्ञान का एक वीडियो बना के दिए हुए हैं, उसमें आप इसको पूरा मिल जाएगा, आप उसको समझेंगे कि अलग अलग अवस्था होता है। जैसे ही अंडाणु शुक्राणु मिलते हैं तो पहले जायगोट बनता है और जायगोट लगातार एक विभाजन शुरू करता है, और जिससे ये सभी कोशिकाएं आपस में दो भाग होकर के सटे रहते हैं, अलग अलग नहीं होते हैं। उस तरह के कोशिका विभाजन को कहते हैं। इसका आंसर होना चाहिए ये क्लीवेज, इसका आंसर होगा क्लीवेज। क्लीवेज कहते हैं उसको। आपस में कल जैसे पहला क्लीवेज से दो कोशिका बनेगा, दूसरा क्लीवेज से चार कोशिका बनेगा, चौथा तीसरा क्लीवेज से आठ कोशिका, चौथा से सोलह और पांचवा से बत्तीस। जब बत्तीस हो जाता है तो उसका नाम हो जाता है मोरुला, बत्तीस हो जाता है तो मोरुला हो जाता है, एक गुच्छा हो जाता है। और फिर उसके बाद मोरुला के बाद बीच में फिर वो सब सेट होने लगते हैं तो कहते हैं ब्लास्टुला, ब्लास्टुलेशन, और वो जब तीन लेयर बना देते हैं तो कहते हैं गैस्ट्रुलेशन। इस तरह से ये हम अलग अलग स्टेप है, इस कोशिका विभाजन का नाम होगा क्लीवेज, ठीक है। तो आंसर होगा सी। ओके, चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, नोवेल कोरोना विषाणु है, नोवेल कोरोना विषाणु है किस प्रकार, नोवेल कोरोना विषाणु है किस प्रकार का विषाणु है? चॉइस में है किस प्रकार के विषाणु है, तो ये चॉइस में है बैक्टीरियोफाज, बी में है डीएनए विषाणु, सी में है आरएनए विषाणु और डी में है विरियन। तो ये आप देखते होंगे विषाणु के कई प्रकार होते हैं, उसमें कुछ को बैक्टीरियोफाज कहता है, जो बैक्टीरिया को खाता है उसको कहते हैं बैक्टीरियोफाज। डीएनए विषाणु होता है जिसमें डीएनए उसका जेनेटिक पदार्थ रहता है, आनुवंशिक पदार्थ जब डीएनए होता है तो कहते हैं डीएनए विषाणु, और जब आरएनए रहता है तो उसको कहते हैं आरएनए विषाणु। और ये होता है विरियन, जब उसका बाहर का कैप्सोमियर नहीं पाया जाता है, आवरण नहीं पाया जाता है, बहुत ही छोटा होता है उसको कहते हैं विरियन। तो ये आप हम विषाणु में आपको समझाए हुए हैं। अब विषाणु का आप विषय में जानते होंगे तो इसके विषय में जानते होंगे। तो चलिए हम आगे विषय में बता देते हैं। ये नोवेल कोरोना विषाणु जो है एक प्रकार का कोरोना वायरस होता है, कोरोना विषाणु होता है। और अभी जो कोविड नाइन्टीन रोग जो चला हुआ है, जो चल रहा है आज के समय में, ये नोवेल कोरोना विषाणु के कारण होता है। और यह एक आरएनए विषाणु है, ध्यान रखना है, यह एक आरएनए विषाणु, इसलिए आंसर होगा सी, आरएनए विषाणु है। ओके, अब डीएनए में इसमें नहीं है, बैक्टीरियोफाज नहीं है, और विरियन भी इसको हम लोग नहीं कहेंगे क्योंकि इसके अंदर बाहर का दीवार होता है, इसलिए विषाणु है। और ये बाहर का दीवार होता है जिससे हम लोग साबुन से जब हाथ धोते हैं तो ये वह बाहर का दीवार इसका ख़त्म हो जाता है, जिससे आरएनए विघटित हो जाता है, जिससे ये वायरस ख़त्म हो जाता है, इसलिए बार बार साबुन से हाथ धोने को कहा जाता है। चलिए हम अगला प्रश्न पढ़ते हैं, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। सोडियम हाइपोक्लोराइट का उपयोग होता है। ये चलिए आज के समय में जब कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो ऐसा प्रश्न आपके पास आ सकते हैं। परीक्षा अभी जो सामने आपके जो भी आएंगे परीक्षा, उस परीक्षाओं में ऐसा प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। सोडियम हाइपोक्लोराइट का उपयोग आजकल बहुत धड़ल्ले से हो रहा है, तो ये सोडियम हाइपोक्लोराइट का उपयोग किस के लिए कहता है, आपको ये जानना है। ये एक प्रकार का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन समझ सकते हैं इसको आप, या नहीं फिर सामान्य अद्यतन जानकारी के अंदर इसको ले लीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। और आपका इसमें पहला चॉइस है हैंड सैनिटाइजर, दूसरा चॉइस है क्लॉथ सैनिटाइजर में, तीसरा चॉइस है फ्लोर सैनिटाइजर में, और तीसरा चॉइस है मेडिकल मेडिकल उपकरण या चिकित्सीय उपकरण के सैनिटाइज करने में या सैनिटाइजर में। तो इसका सही आंसर क्या होगा भाई, आपको आंसर सोचना है। बताइए, सैनिटाइजर समझ रहे हैं ना, जो आजकल जो हम लोग अल्कोहल लेकर हाथ रगड़ते हैं उसको कहा जाता है सैनिटाइजर। तो हैंड मतलब हाथ को सैनिटाइज करने में, क्लॉथ मतलब कपड़े को सैनिटाइज करने में, और सी है फ्लोर, फ्लोर माने सतह, जैसे रूम का फ्लोर है या किसी जैसे घर के फ्लोर है, टेबल का फ्लोर है, फ्लोर माने सतह।
तो सतह को सैनिटाइज करने में और मेडिकल उपकरण जैसे कैंची, ब्लेड या फिर सुई, सीरीज जो भी होता है उसको तो उसको कहते हैं मेडिकल उपकरण, ठीक है। तो मेडिकल चिमटा है, फोरसेप, इस सबको उपकरण, इस सब उपकरणों को सैनिटाइज करने में तो किसमें है? तो चलिए आप इसका आंसर हम देखते हैं, इसका आंसर क्या होना चाहिए सही सही। अब इसका आंसर है, आप जान रहे होंगे तो ठीक है, नहीं तो इसका आंसर जान लीजिए। ये है फ्लोर सैनिटाइजर। फ्लोर सैनिटाइजर मतलब इसका सोडियम हाइपोक्लोराइट का छिड़काव करके, या इससे हम चाहें तो इसको पूरा डाल करके धुलाई करके जैसे भी करना चाहें, तो फ्लोर को अगर साफ करना हो, फ्लोर को सैनिटाइज करना हो, फ्लोर को जीव जीवाणु तथा विषाणु से मुक्त करना हो, तो हम sodium sodium hypochlorite sodium hypochlorite का उपयोग करते हैं। सोडियम हाइपोक्लोराइट एक काफ़ी प्रभावी और काफ़ी उपयोगी सैनिटाइजर है। और इसका अगर आपसे पूछा जाए कि कितना प्रतिशत सोडियम हाइपोक्लोराइट का यूज करना है, तो आप इसका आंसर देंगे एक प्रतिशत। अभी जो दिया गया है डब्ल्यू एच ओ के माध्यम से, वो एक प्रतिशत शक्ति वाला सोडियम हाइपोक्लोराइट का छिड़काव या सोडियम हाइपोक्लोराइट का उपयोग हम लोग करते हैं। ओके, चलिए अच्छा, अगला क्वेश्चन उनतीस नंबर इसी से है, इसी तरह से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। अच्छा सैनिटाइजर यानी उत्तम सैनिटाइजर कह सकते हैं। उत्तम सैनिटाइजर में अल्कोहल की मात्रा होनी चाहिए। आजकल जो हम लोग हाथ लगा के तुरंत करते हैं ना हैंड सैनिटाइजर, उसकी बात हो रही है, तो हम लोग उसमें अल्कोहल होता है और कुछ नहीं होता है, समझ गए समझ गए। उसमें केवल क्या होता है, अल्कोहल होता है। तो अच्छा सैनिटाइजर में अल्कोहल की मात्रा होना चाहिए। ये चॉइस है साठ से सत्तर प्रतिशत, बी शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट, सी पचास प्रतिशत, डी नन। अब ये अभी के समय में बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऐसे प्रश्न इसलिए पूछा जा रहा है आपके समय में कि आपको एक जागरूक करने के लिए, आप जागरूक हैं कि नहीं, ऐसे प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। और आप ऐसे प्रश्नों को आप बहुत गौर से देखिए, क्योंकि आज कल अब किताबी ज्ञान केवल होना काफ़ी नहीं है। अभी के समय में आपको बहुत ऐसी चीज़ जानकारी लेना चाह रहा है। आजकल जानते हैं कि अभी शिक्षा प्रणाली को चेंज कर दिया गया है और नई शिक्षा प्रणाली के तहत ऐसे ही शिक्षा दी जा रही है जो कि आपके व्यवहारिक ज्ञान को जांचता हो, व्यवहारिक ज्ञान को बढ़ाता हो, किताबी ज्ञान को नहीं। तो ये सब व्यवहारिक ज्ञान से जुड़ा हुआ प्रश्न है जिसे आप जानें और जानना हर किसी को चाहिए। जैसे आप बाज़ार में आजकल देख रहे होंगे कि बहुत सा डुप्लीकेट सैनिटाइज़र अगर आ रहा है तो उसमें हम सैनिटाइज़र किस तरह से लें, बहुत सा कभी कभी हम नहीं जानकारी के अभाव में सोचते हैं कि बहुत तगड़ा होगा तो शत प्रतिशत वाला ले लेते हैं, तो आप भी आंसर में यहाँ शत प्रतिशत दे रहे होंगे कि इस अल्कोहल सबसे ज़्यादा रहेगा तो अच्छा काम करेगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। इसका आंसर कौन सा है? तो इसका आंसर है साठ से सत्तर प्रतिशत सैनिटाइजर, यानी साठ परसेंट से कम नहीं होना चाहिए और सत्तर प्रतिशत से अधिक भी नहीं होना चाहिए। ऐसा क्यों कि भाई आप कहेंगे सर अगर सौ परसेंट वाला है जब अल्कोहल है तो और अच्छा काम करेगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर ये जानकारी आपको दे दें कि सौ परसेंट अल्कोहल देने से जो सैनिटाइज करने के लिए हम वायरस को मारना चाहते हैं तो ये अल्कोहल अगर हंड्रेड परसेंट होता है तो उसके प्रोटीन से रिएक्शन करके उसके दीवार को और कड़ा बना देता है, मुलायम बनाने के बदले कड़ा कर देता है और वो उसका दीवार ब्रेक डाउन नहीं होता है, जिससे विषाणु मरता नहीं है। साठ से सत्तर प्रतिशत वाला में थोड़ा डाइल्यूट रहता है, इसमें तीस परसेंट पानी रहेगा और सत्तर प्रतिशत अल्कोहल रहेगा। तो पानी की मात्रा तीस परसेंट होने से वो उसमें घुल जाता है, उसका दीवार घुल जाता है। पानी नहीं रहेगा तब तो घुलेगा नहीं, इसलिए इसमें तीस परसेंट पानी मिलाने से उसका दीवार घुल जाता है और सत्तर परसेंट अल्कोहल रहने से वो जल्दी घुल जाता है और वो दीवार घुल जाता है तो उसका जो डी आर एन ए रहता है वो फ्री हो जाता है और इफेक्टिव लेस हो जाता है, मतलब उसके बाद वो काम नहीं करता है, उसका कोई नुकसान नहीं करता है। तो इस तरह से ये वायरस का प्रभाव ख़त्म हो जाता है। इसलिए हम लोग इसका जो अच्छा सैनिटाइज़र है वो साठ से सत्तर प्रतिशत होता है। और एक जानकारी के लिए आप लोग को बता दें कि यहाँ हैंड सैनिटाइज़र से भी अगर पूछा जाए कि बेहतर हाथ धोना सबसे बढ़िया हैंड वाश कौन है, तो आप बोलेंगे, अगर आपके पास चॉइस हो कि अल्कोहल सैनिटाइज़र, बी में रहेगा नहाने का साबुन या सौम्य साबुन, सी में रहेगा कपड़ा धोने वाला साबुन, डी में रहेगा डिटर्जेंट, तो आंसर क्या होगा भाई? तो ऐसा में आप आंसर देंगे डिटर्जेंट। हमने ये आपका कोरोना वायरस करके एक वीडियो डाले हैं, उसमें आपको ये सब पूरा विस्तृत रूप से ज्ञान दिए हैं, आप उसके आप देख सकते हैं और अपना इस अद्यतन जानकारी को तरोताज़ा करके रखिए, क्योंकि अभी जो परीक्षा आने वाले हैं इसमें आप निश्चित मानिए कि कोरोना से दो चार प्रश्न आपसे ज़रूर पूछा जाएगा हर परीक्षा में, क्योंकि ये इससे पूरा विश्व परेशान रहा है और इससे प्रश्न रहना ही रहना है, कभी टलेगा नहीं। इसलिए ज़रूर इससे अच्छा से अच्छा देख लीजिए, जान लीजिए, हम पूरा से पूरा बताने की कोशिश किए हैं। आप आगे बढ़िए, तीसरा अंतिम प्रश्न और तीसरा प्रश्न हमारा जो है उस प्रश्न को हम देखते हैं। प्रश्न संख्या तीस, ग्रीन हाउस गैस में सी ओ टू सबसे बड़ा घटक होता है, ये हम लोग सभी जानते हैं, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस होते हैं जो कि गर्मी को बढ़ाता है, वातावरण की गर्मी, ग्लोबल वार्मिंग जो पैदा कर रहा है। तो ग्रीन हाउस गैस में सी ओ टू सबसे बड़ा घटक होता है। इसकी प्रतिशत कुल ग्रीन हाउस का कितना माना जाता जा रहा है, माने अभी के समय में ये माना जा रहा है कि सी ओ टू ही सबसे ज़्यादा प्रमुख कारण है ग्रीन हाउस गैस का या ग्लोबल वार्मिंग का, इसी को घटाने की बात हो रही है। तो ये कितना प्रतिशत है कुल ग्रीन हाउस में से? पैंसठ परसेंट, पचास परसेंट, पच्चीस परसेंट, हंड्रेड परसेंट। तो आप इसका आंसर हम समझ रहे हैं कि आप बहुत आराम से दे रहे होंगे आंसर, आप लोग जान रहे होंगे। और इसका सही आंसर है, आप इसका आंसर है पैंसठ परसेंट, यानी पैंसठ परसेंट अभी केवल सी ओ टू गैस होता है, टोटल हंड्रेड परसेंट उसके उसमें से आपका नाइट्रस ऑक्साइड है, एस ओ टू गैस है, नाइट्रस ऑक्साइड है, आपके पास मीथेन गैस है और जल का जो जलवाष्प है, ये सब ग्रीन हाउस के कारण है। तो ग्रीन हाउस में जो प्रमुख है सी ओ टू गैस है, नाइट्रो नाइट्रस ऑक्साइड गैस है, मीथेन गैस है, आपका जलवाष्प है, उसमें से, से प्रमुख रूप से जो है वो है सी ओ टू गैस। ये मीथेन उतना ज़्यादा कम, बहुत कम मात्रा में है, तो मीथेन सबसे इफेक्टिव, इसे सी ओ टू से भी ज़्यादा इफेक्टिव है मीथेन, लेकिन उसकी मात्रा कम है। ओके, और जलवाष्प की भी मात्रा कम होती है, इसलिए वो सब का ज़्यादा प्रभाव हमारे ग्रीन हाउस गैस में नहीं है। सबसे ज़्यादा प्रभाव है सी ओ टू गैस का, तो ये पैंसठ प्रतिशत होता है। तो मित्रों हम समझ रहे होंगे आप लोग इस प्रश्न, इतने तीस प्रश्नों को आप पूरा अच्छी तरह से ध्यान में रखे होंगे और ये आपका बड़े ही उपयोगी थे। ऐसे ही हम अगर आप पसंद करते होंगे, आपको अच्छा लगा होगा तो आप इसमें ज़रूर कमेंट करिएगा, ताकि हम ऐसे प्रश्न आपको बनाने के लिए हम उत्प्रेरित हों और आपको फिर हम ऐसा प्रश्न देने की कोशिश करेंगे। अगर आपको अच्छा ना लगे तो आप यह भी लिखें कि ऐसे प्रश्न ना बनाया जाए। जैसा आपको जो भी विचार हो आप अपना विचार कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें। अच्छा लगा हो तो अच्छा लिखें और नहीं अच्छा लगा तो आप क्या इसमें बदलाव चाहते हैं वह भी ज़रूर सुझाव दें। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू आप लोग को।